बिहार में सिबिल कोट परिक्षा की फॉर्म तो भर ली गई लेकिन तीथी के इंतेजार कर रहे हैं यानि परिक्षा का डेट कब निकलेगा अब भियार्थी टक लगा कर बैठे हुए हैं नमस्कार मैं हूँ राजन कुमारा बने मैं न्यूजपियर के साथ बिहार सिबिल कोट परिक्षा की तीथी अभी तर भोसित नहीं हुए अब भियार्थी फॉर्म भर चुके हैं और इंतेजार में है कि परिक्षा की घोषना कब की जाएगी नहीं जो तीथी है उसकी घोषना कब की जाएगी फोन पर न्यूस प्यार की टीम ने एक अभ्यारती से भी बात की थी कि सिविल कोट परिक्षा का क्या निश्कर्स निकलने वाला है अभ्यारती ने साब तोर से कहा क्या करे सर्फ परिसान है जिस तरीके से सिविल कोट परिक्षा का अभी तक तीथी नहीं निकला है हम लोग परिशान है फार्म तो भर दिया जाता है लेकिन तीथी का इंतजार करना परता है अब इस पर बारी अपडेट निकल कर सामने आ रही है कि लोकसवा चुराओं के बाद बिहार सिबील कोर्ट परिक्षा के अभी तीथी की घोसना कर दी जागी यानि मैं से जून तक ब कैंसी निकली थी उस पर आने वाले दो से तीन महिने में जल्द ही परिक्षा की घोसना की जागी यानि परिक्षा की तीथी की घोसना की जागी अंदर खाने से जो बात निकल कर सामने आ रही है सुत्र बता रहे है कि जल्द ही इसकी घोसना की जागी बिहार सिबील कोर्ट जिस तरीके से फर्म भरवाने के बाद वो पेंडिंग में चली गई थी सरकार ने पूरी तैयारी कर ली है और लोगसबा चुनाओं के बाद बिहार सिबिल कोट परिक्षा कीती थी जल्दी घोसित कर दी जाएगी जो अब बिहार थी इंतजार में बैठे वे हैं वो तैयारी क करना शुरू कर दे परहाई करना शुरू कर दे क्योंकि आने वाले 2-3 महिने में बिहार सिबिल कोट परिक्षा कीती थी जल्दी घोसित की जाएगी देखे अंदर से बात जो निकल कर सामने आ रही है वो अंदर खाने की बात आपको हम बता रहे है देखे B.S.A.C. CGL 3 अच्छे किती थी कि घोसना कर दी जाएगी